Welcome to intellectus chemistry. मैं puneet dubey आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे S N one dash, S N two dash और SNi reaction, साथ में हम लोग S E T reaction mechanism और कुछ एक्स्ट्रा एक दो जो Nucleophilic Substitution Reaction होते हैं जो कि एलिफैटिक में रिएक्शन में, वो भी देखेंगे। तो Nucleophilic Substitution Reaction भी हमारा दूसरा वीडियो है। अगर आपने वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो आप तक पहुंच सके और अपने दोस्तों और मित्रों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। ओके, तो चलिए देखते हैं आज हमको आज के इस वीडियो लेक्चर में क्या-क्या पढ़ना है। आइए देखते हैं। तो आज के इस वीडियो में पहले हमको पढ़ना है S N one dash reaction mechanism, S N two dash reaction mechanism, S N I reaction mechanism, S E T reaction mechanism. उसके साथ एक और देखेंगे हम लोग यहाँ पे S N reaction mechanism at aliphatic trigonal carbon पे। उसके बाद nucleophilic substitution reaction at vinylic carbon. Vinylic carbon पे Nucleophilic Substitution Reaction कैसे होता है, क्या-क्या उसके स्पेशल कैरेक्टर्स हैं, वो सब हम लोग देखेंगे यहाँ पे। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं S N one dash reaction mechanism. तो ये क्या होता है? When primary allyl halide, primary allyl halide है, okay, primary allyl halide under S N one condition in polar protic solvent undergo nucleophilic substitution reaction give two product, one is normal and another is rearrangement product. ठीक है, तो एस एन वन कंडीशन क्या है, इसके प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। वहाँ पे क्या होता है, हम एस एन वन कंडीशन में देखें तो पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट होना चाहिए, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट बनता है, उसके बाद, अ, स्टेबल कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट होना चाहिए, उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होनी चाहिए, उसके बाद न्यूक्लियोफाइल वीक या स्ट्रॉन्ग हो कोई भी चलेगा। ठीक है, तो ये सारी हमारी एस एन वन कंडीशन होती है। जब भी ये S N one condition allyl primary allyl halide को दिया जाता है और ये प्राइमरी एलाइल हैलाइड इस कंडीशन में रिएक्शन को प्रोसीड करता है, तो वहाँ पे दो तरह से प्रोडक्ट बनते हैं, एक तो नॉर्मल बनेगा, एक रीअरेंजमेंट प्रोडक्ट, क्योंकि वहाँ पे कार्बोकैटायन बनता है और कार्बोकैटायन का एक स्पेशल कैरेक्टर होता है रीअरेंजमेंट का। अगर वो रीअरेंज करके और स्टेबल प्रोडक्ट, अ, कार्बोकैटायन बनाता है तो वहाँ पे रीअरेंजमेंट होगा। ठीक है, और यही जब रीअरेंजमेंट के थ्रू जब प्रोडक्ट बनता है, these rearrangement product under the S N one condition is called the S N one dash reaction. ठीक है, मतलब कि रिएक्शन प्रोसीड हो एस एन वन कंडीशन में, लेकिन प्रोडक्ट जो बनता है वो रीअरेंजमेंट के थ्रू बने तो उसको बोलते हैं एस एन वन डैश, ना कि S N one. S N one में क्या होता है, नॉर्मली जो प्रोडक्ट, अ, कार्बोकैटायन बन गया विदाउट रीअरेंजमेंट, उसी में हमारा प्रोडक्ट बन जा-, प्रोडक्ट बन जाता है, तो उसको बोलते हैं एस एन वन। यहाँ पे जो मेजर प्रोडक्ट मिलता है वो after rearrangement we will get the more stable carbocation, then this reaction is known as the S N one dash reaction mechanism. Okay, तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, आइए देखते हैं।
हमने एक प्राइमरी एलाइल हैलाइड ले लिया है, ठीक है। यहाँ पे H two O in presence of base water hydrolysis में वाटर के बेसिक कंडीशन में ले लिया वीक न्यूक्लियोफाइल, और एस एन वन कंडीशन डाल देते हैं यहाँ पे प्रोटिक पोलर सॉल्वेंट में, ठीक है। वो यहाँ पे क्या होगा, कार्बोकैटायन बनेगा। जैसे ही यहाँ से हमारा क्लोरीन निकलता है तो एक कार्बोकैटायन बनेगा यहाँ पे सी एच टू प्लस, जो कि होता है हमारा प्राइमरी कार्बोकैटायन, जो कि लेस स्टेबल है। आफ्टर रीअरेंजमेंट जैसे ही ये डबल बॉन्ड यहाँ पे जाता है तो यहाँ पे बनाएगा सेकेंडरी कार्बोकैटायन, और ये सेकेंडरी कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल होता है, ठीक। अब यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा ओ एच माइनस जो कि एक न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करता है, ये अटैक करेगा दो पोजीशन पे। कौन कौन सी, एक तो ये पोजीशन है और दूसरा ये पोजीशन है, ठीक है। तो मेजर स्टेबल जो बनता है, जो मोर स्टेबल होता है, वो हमको देता है मेजर प्रोडक्ट, जो कि होगा रीअरेंजमेंट प्रोडक्ट, ठीक है। तो इस रिएक्शन में ओवरऑल जो मेजर प्रोडक्ट हमको मिल रहा है वो किसकी वजह से मिल रहा है, after rearrangement in the carbocation we are getting the major product. So this reaction is known as the SN1 dash, न कि SN1, ठीक है, SN1 dash बोलते हैं इसको, ठीक। आप देखते हैं SN2 dash क्या होता है। SN2 dash reaction same like SN1 dash when primary allyl halide undergo the SN2 reaction. SN2 reaction का कंडीशन क्या होता है, पोलर एप्रोटिक या फिर नॉन पोलर सॉल्वेंट में जब स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल होता है तो वहाँ पे हमारा SN2 reaction follow होता है, ठीक है। तो प्राइमरी अलाइल हैलाइड जब SN2 reaction conditions में रिएक्शन प्रोसीड करता है तो हमको जो प्रोडक्ट मिलता है वहाँ पे, यहाँ पे भी रीअरेंजमेंट होगा। यहाँ पे रीअरेंजमेंट कैसे होगा, क्योंकि SN2 कंडीशन में तो बनता है ट्रांजिशन स्टेट और ट्रांजिशन स्टेट में रीअरेंजमेंट नहीं होता है, तो यहाँ पे रीअरेंजमेंट होता है, कैसे होता है वो भी देखेंगे, आइए देखते हैं। तो SN2 कंडीशन हमारा ये है पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट या फिर नॉन पोलर सॉल्वेंट। अब देखते हैं एग्जाम्पल, ये हमारा प्राइमरी अलाइल हैलाइड है, यहाँ पे पोटेशियम आयोडाइड हमारा जो बेस न्यूक्लियोफाइल तरह काम करता है, एसीटोन हमारा नॉन पोलर सॉल्वेंट है, ठीक है। और SN2 कंडीशन में हम यहाँ पर रिएक्शन को प्रोसीड करवा रहे हैं। चलिए, आयोडाइड आई माइनस जो कि हमारा न्यूक्लियोफाइल है ये अटैक करता है सी एच टू के ऊपर और क्लोरीन हमारा बाहर निकल जाता है। ये नॉर्मल SN2 reaction है हमारी, ठीक है। अब SN2 डैश क्या होती है, DMSO हमारा क्या है, पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट है, ठीक है, पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट। चलिए अब यहाँ पे OH माइनस हमारा न्यूक्लियोफाइल है, रिएक्शन हमारी SN2 डैश, कंडीशन हमारी SN2 की है, बट रिएक्शन हमारा क्या है यहाँ पे SN2 डैश। कैसे, OH माइनस पहले अटैक करेगा इस एलाइलिक कार्बन पे, ठीक, किस पे, एलाइलिक कार्बन पे। जैसे ही ये OH माइनस इस एलाइलिक कार्बन पे अटैक करता है, ये डबल बॉन्ड जाता है इस कार्बन कार्बन के बीच में। जैसे ही ये अपने नेक्स्ट कार्बन कार्बन बीच बॉन्ड के बीच में जाता है तो वहाँ से क्लोरीन हमारा बाहर निकल जाता है। तो ये हमारा रीअरेंजमेंट है। यहाँ पे प्रोडक्ट जो बन रहा है वो रीअरेंजमेंट, क्योंकि बॉन्ड की शिफ्टिंग हो रही है। This is the rearrangement. Okay, तो यहाँ पे हमको जो प्रोडक्ट मिलता है ये होता है हमारा S N two dash reaction का प्रोडक्ट। ठीक, एस एन टू का प्रोडक्ट ये हुआ, एस एन टू डैश में हमको प्रोडक्ट ये मिलता है। ठीक है, इसलिए यहाँ बोलते हैं एस एन टू। अब देखते हैं एस एन टू डैश के लिए कंडीशन क्या-क्या होनी चाहिए। Alpha carbon is sterically hindered. यहाँ पे जो अल्फा कार्बन है ये हमारा स्टेरिकली हिंडर्ड है, ये हमारा अल्फा कार्बन है। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पे solvent should be polar aprotic and nucleophile should be strong. Okay, and the product is formed through rearrangement. यहाँ पे बॉन्ड का मूवमेंट हो रहा है, that means rearrangement is taking place. So this reaction is named as S N two dash, ना कि एस एन टू। क्या बोलेंगे इसको? S N two dash reaction होती है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं S N I, very important reaction है ये S N I, nucleophilic substitution internal reaction. Okay, यहाँ पे इंटरनल क्यों है? क्योंकि जो न्यूक्लियोफाइल होता है, जैसे भी जो बनता है वो हमारा खुद का ही होता है, अपने ही ग्रुप के अंदर का कोई atom as a nucleophile work करने लगता है। देखते हैं, there are certain nucleophilic substitution reaction which proceed through the retention of configuration even though no neighbouring group is involved. मतलब क्या हुआ, ऐसा Nucleophilic Substitution Reaction प्रोसीड होता है जहां पर रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन है। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि retention of configuration substitution reaction में एक ही केस में होता है जहां पे नेबरिंग ग्रुप पार्टिसिपेशन होता है, जहां पे नेबर ग्रुप हमारा इन्वॉल्व होता है वहां पे डबल इन्वर्जन होता है या फिर उसको बोलते हैं रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है। यहाँ पे रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन भी हो रहा है, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन भी हो रहा है, लेकिन कोई भी नेबरिंग ग्रुप पार्टिसिपेशन नहीं हो रहा है, कोई भी नेबर हमारा उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। तो ये कौन सी रिएक्शन है? So these reaction proceed through the S N I mechanism and follow the second order kinetics. S N I से प्रोसीड करता है और यहाँ पे ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होती है? टू। ठीक है, तो ये हमारी ओवरऑल रिएक्शन है, इसका मैकेनिज्म हम अगले स्लाइड में देखेंगे। तो ये हमारा ओवरऑल मैकेनिज्म है, ये हमारा सबस्ट्रेट है, ये हमारा एज अ रिएजेंट यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं और ये हमारा प्रोडक्ट बनता है और S O two as a gas के फॉर्म में रिएक्शन से बाहर चली जाती है। ठीक है, तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कैसा है? टू।
सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन है। यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन है वो एस कॉन्फ़िगरेशन है। After reaction the configuration again we are getting S, it means there is retention of configuration. So let's see the mechanism. What is the mechanism of the S N I reaction? ठीक है, ये हमारा रिएजेंट है और यहाँ पे S O C L two जो कि एक रिएजेंट लिया हुआ जिससे हम रिएक्शन कराते हैं। यहाँ पे जो होता है इसका हाइड्रोजन, इसका क्लोरीन माइनस एच सी एल के फॉर्म में बाहर निकल जाता है। एच सी एल रिएक्शन से बाहर निकलती है तो हमारा जो इंटरमीडिएट बनता है, इंटरमीडिएट क्या बोले इसको, बीच में एक स्टेप है उसमें जो प्रोडक्ट बनता है वो क्या होता है, तो यहाँ बनता है कार्बन ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड और ऑक्सीजन और सल्फर के बीच में बॉन्ड बन जाता है। तो यहाँ पे ये बॉन्ड बनता है यहाँ से जब एच सी एल निकलता है, एच सी एल निकल गया, इसको बोलते हैं अल्काइल क्लोरोसल्फाइड। क्या बोलते हैं? अल्काइल क्लोरोसल्फाइड। अब ठीक है, ये सॉल्ट हो गया। अब यहाँ पे क्या होता है ये देखिए, यहाँ से क्या होता है, बॉन्ड का ब्रेकिंग होगा तो ऑक्सीजन हमारा माइनस चार्ज हो जाएगा, कार्बन हमारा पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। क्या होगा, कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज। ठीक है, अब इस पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करने के लिए हमारा जो यहाँ पे आयन पेयर है क्लोरीन के पास, ये उसमें पार्टिसिपेट करता है। ठीक है, चूंकि ये एक ही मॉलिक्यूल है, ठीक है, सॉल्ट के फॉर्म में है, तो सॉल्ट में एक प्लस और एक माइनस होता है, हम जानते हैं। ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है, ये लोन पेयर बोल ले या आयन पेयर इन्वॉल्व होता है इस पॉजिटिव चार्ज को डिक्रीज करने में, इस पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करने के लिए। जैसे ही ये अपना आयन पेयर इस कार्बन को दे देता है तो यहाँ पे आता है क्लोरीन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज। अब इस क्लोरीन के ऊपर का जो पॉजिटिव चार्ज है इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए ऑक्सीजन का निगेटिव चार्ज वहाँ पे जाता है और ये क्लोरीन अपना उस बॉन्ड को लेके एस ओ टू को रिएक्शन से बाहर निकाल देता है in the form of gas. ठीक है, तो जैसे ही अपना बॉन्ड यहाँ पे ले लेता है तो हमको प्रोडक्ट मिलता है ये। ठीक है, क्या बोलता है, जो हम यहाँ पे OH जिस पोजीशन पे था उसी पोजीशन पे यहाँ पे क्लोरीन जुड़ जाता है। That means it is having the S configuration. Again here we are getting S configuration, so there is retention of configuration. ठीक है, तो this is the overall mechanism of S N I reaction. ठीक है, आई बात समझ में। चलिए अब देखते हैं कुछ पॉइंट्स है इसके क्या है। This reaction follow the second order kinetics, we have seen that, but clearly cannot proceed by a simple SN2 mechanism because it would lead to the inversion of configuration.
क्या हुआ, सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स तो है, लेकिन ये simply S N two mechanism follow नहीं करता है। क्यों नहीं फॉलो करता है? क्योंकि एस एन टू मैकेनिज्म में कॉन्फ़िगरेशन का इन्वर्जन होता है। अगर हम रिएक्टेंट आर लिए हैं तो प्रोडक्ट में हमको एस कॉन्फ़िगरेशन मिलता है, लेकिन जबकि यहाँ पे इस रिएक्शन में एस कॉन्फ़िगरेशन लिए चाहे आर कॉन्फ़िगरेशन लिए तो वही रिटेंशन, वही कॉन्फ़िगरेशन हमको प्रोडक्ट में मिलेगा, चाहे आर लिए हैं तो आर मिलेगा, एस मिले हो तो एस मिलेगा। ठीक है, तो ये simple S N two mechanism follow नहीं करता है, जबकि इसका भी ऑर्डर क्या होता है, दो होता है, सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स होता है। ठीक, whereas in present reaction retention of configuration has been observed, thus in the SNI mechanism involving an ion pair, सबसे बड़ी बात यहाँ पे एक आएगा आयन पेयर इन्वॉल्व होता है, जो कि खुद के मॉलिक्यूल का ही एक एटम उसमें इन्वॉल्व होता है। ठीक है, ion pair has been proposed because of the geometry of the ion pair and the leaving group. Leaving group attacks from the same side as the original carbon oxygen bond with consequent of the retention of configuration. क्या हुआ, आयन पेयर जो कि खुद के एक एटम का आयन पेयर उसमें इन्वॉल्व होता है, और जो ज्योमेट्री है कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड का और जो आयन पेयर जो नया मॉलिक्यूल एटम का है वो सेम पोजीशन पे होता है, जिसकी वजह से वहाँ पर रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है। ठीक है, ये एक स्पेशल पॉइंट है, इसको ध्यान में रखना है। If the above reaction is carried out in presence of base pyridine, ठीक है, यहाँ पे क्या है, बेस पिरिडीन के में के प्रेजेंस में हम करवा रहे हैं, तो then reaction proceed through the S N two path with inversion of configuration. ठीक है, वहाँ पे हमने एस एन टू कंडीशन तो दे दिया, लेकिन यहाँ पर बेस देते हैं हम जो पिरिडीन देते हैं, तो यहाँ पे S N two condition follow करेगा और एस एन टू पाथ के थ्रू जाएगा एंड द प्रोडक्ट जो मिलेगा हमको आफ्टर इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन मिलेगा। ठीक है, जैसे कि हमने ये एग्जांपल में लिया हुआ है, इसका कॉन्फ़िगरेशन एस है, कंडीशन सेम है, वही रिएक्टेंट है S O C L two plus वही रिएक्टेंट, बस बेस हम एक्स्ट्रा दूसरा लगा देते हैं, क्या, पिरिडीन। पिरिडीन में ये रिएक्शन कराने के बाद हमको एस की बजाय यहाँ पे क्या मिलता है, R configuration, that means there is inversion in configuration. ठीक है, आई बात समझ में। चलिए आगे देखते हैं S E T reaction mechanism. ये क्या होता है, एस ई टी का फुल फॉर्म होता है single electron transfer. So simply हम कह सकते हैं फ्री रेडिकल रिएक्शन है जो कि सब्सटीट्यूशन रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा था, इसलिए इसको Nucleophilic Substitution Reaction के अंडर में ही पढ़ लेते हैं। चलिए क्या होता है देख लेते हैं। In some nucleophilic substitution reaction where S N one mechanism is highly probable, ऐसा सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जहां की एस एन वन मैकेनिज्म सबसे ज़्यादा प्रोबेबल होता है होने के लिए। क्या होता है, कार्बोकैटायन बन जाता है, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट हो जाता है, न्यूक्लियोफाइल भी वीक मिल जाता है या स्ट्रॉन्ग भी मिल जाए, फिर भी वहाँ पे एस एन वन नहीं जाता है। तो क्या होता है, it has been shown by E S R. E S R यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रोस्कोपिक रिजोनेंस, जो कि जैसे कि इलेक्ट्रॉन रिजोनेंस मेथड होता है, जो हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को, इलेक्ट्रॉन का डेंसिटी को निकालने के लिए देखते हैं वहाँ पे। सो ई एस आर डिटेक्शन होता है किसका, the intermediate detection of the intermediate that free radical are actually involve. इसमें क्या होता है, जब हम E S R detection of intermediate करते हैं, इंटरमीडिएट की स्टडी की जाती है, तो वहाँ पता चलता है कि एक्चुअली वहाँ पे जो इन्वॉल्व होता है वो फ्री रेडिकल इन्वॉल्व होता है। उस highly probable S N one reaction में क्या होता है, फ्री रेडिकल इन्वॉल्व होता है। In such cases, a carbocation is a good electron acceptor and the nucleophile is an electron donor. Carbocation क्या होता है, गुड इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, वो उसको पूरा करना चाहता है, तो वो एक गुड इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर की तरह वर्क करता है। न्यूक्लियोफाइल के पास इलेक्ट्रॉन की अधिकता है, तो वो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को डोनेट करना चाहता है। ठीक, the mechanism involve is named as the S E T, single electron transfer mechanism. ठीक है, जो कि फ्री रेडिकल का एक फॉर्म है। So single electron transfer mechanism ये होता है जहाँ पे S N one probable reaction में एक्चुअल में वहाँ पे क्या होता है, फ्री रेडिकल इन्वॉल्व होता है। ठीक, for example the reaction between the triphenyl methyl cation and tertiary butoxide ion. ये हमारा टर्शरी कार्बोकैटायन है और ये बहुत ज़्यादा स्टेबल है, प्रोबेबल है, न्यूक्लियोफाइल भी है अपने पास, तो यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबल होना चाहिए था कि एस एन वन रिएक्शन होनी चाहिए थी, but in actually it is not the S N one reaction, it will proceed through the S E T mechanism. कैसे, अब देखते हैं यहाँ पे ये निगेटिव चार्ज जो है अपना एक इलेक्ट्रॉन यहाँ ट्रांसफर करेगा और एक इलेक्ट्रॉन खुद के पास रखेगा, जो कि ई एस आर प्रूफ करेगा। कौन प्रूफ करेगा, E S R, electro, electroscopy resonance. ठीक है, चलिए अब जैसे ये फ्री फ्री रेडिकल बन गए, अब दोनों इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से कंबाइन करके एक बॉन्ड बनाते हैं, जो कि ये बॉन्ड बनता है अपने पास। तो क्या हो गया, ये दोनों कंबाइंड हुए और एक बॉन्ड बनाए, जो कि हम फ्री रेडिकल रिएक्शन अब पढ़ चुके हैं। प्रीवियस वीडियो का लिंक मैं शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां पे जाके देखें। तो ये हमारा प्रोडक्ट बनता है जो कि एक्चुअल फ्री रेडिकल इन्वॉल्वमेंट से बनता है। ठीक है, समझ में आई बात? आइए आगे चलते हैं।
Nucleophilic substitution at an aliphatic trigonal carbon. Trigonal carbon क्या होता है? ऐसा कार्बन जिसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 होता है। आइए देखते हैं। Compound containing a trigonal sp2 carbon attached to an oxygen or a sulfur or a nitrogen undergo the nucleophilic substitution reaction through the tetrahedral mechanism. Often it is known as the addition elimination reaction. Okay, इसको हम एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन भी पढ़ते हैं normally, but it is actually nucleophilic. Aliphatic की बात करेंगे तो वहाँ पे Nucleophilic Substitution Reaction होता है ट्राइगोनल कार्बन पे। The reaction follow the second order kinetics. यहाँ पे काइनेटिक्स कैसा होगा? सेकेंड ऑर्डर की, but the mechanism is not the same as simple as SN2 mechanism. SN2 mechanism में जो ऑर्डर होता है कितना होता है? दो। यहाँ पे ऑर्डर कितना है? दो। फिर भी ये सिंपली SN2 mechanism नहीं है, उसकी तरफ फॉलो रिएक्शन को नहीं करता। तो कैसे करता है, आइए देखते हैं। In tetrahedral mechanism, first, first the nucleophile attack to give a tetrahedral intermediate and then the leaving group depart. क्या होता है यहाँ पे? न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल पहले उस sp2 कार्बन पे अटैक करता है और वहाँ पे sp2 की बजाय अब हाइब्रिडाइजेशन को चेंज करके sp3 पे ले जाता है, तब वहाँ से लिविंग ग्रुप डिपार्ट होता है और उस रिएक्शन को कंप्लीट करता है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये हमारा एक sp2 कार्बन जो कि कार्बोनिल कार्बन पे हमारा sp2 है, एलिफैटिक ट्राइगोनल कार्बन है। ठीक है, ये Y माइनस हमारा न्यूक्लियोफाइल है और ये स्लो रिएक्शन है, ये अटैक कर दिया इस कार्बन पे और ये हमारा पहुंच गया, कितना हो गया इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 और इसका कितना है sp2। तो चेंज कहाँ हुआ, sp2 से sp3 में। Slow reaction and also it will be the rate determining step. Slow reaction है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, तो यहाँ पे ऑर्डर दो मॉलिक्यूल इन्वॉल्व है रिएक्शन करने में, तो यहाँ पे ऑर्डर कैसा हो जाएगा, दो, kinetics second order. Okay, then after second step क्या होगा, leaving group will depart. Leaving group यहाँ पे क्या है, एक्स, तो ये फास्ट रिएक्शन होगी, ये माइनस आएगा इस बॉन्ड के ऊपर और यहाँ पे डबल बॉन्ड बनाएगा और एक्स हमारा रिएक्शन से बाहर हो जाता है। तो ये सिंपली होता है हमारा reaction nucleophilic substitution reaction at aliphatic trigonal carbon पे। इसका मैकेनिज्म देखते हैं कैसे ओवरऑल रिएक्शन प्रोसीड होती है, आइए देखते हैं। ये हमारा एक मॉलिक्यूल है, H प्लस आयन एसिड के प्रेजेंस में करवाते हैं तो ये दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर मिलता है हमको। ये H प्लस आयन इसके लोन पेयर पर अटैच होगा, O प्लस आता है, ये अपना बॉन्ड को यहाँ लेगा तो ये स्ट्रक्चर बनता है, पॉजिटिव चार्ज हमारे कार्बन पे आता है और यहाँ पे एक बार एक स्ट्रक्चर में ऑक्सीजन पे होता है। ठीक, आइए ये हमारा रेजोनेंस से स्टेबलाइज हो जाता है। समझ में आई बात? अब हमारा से पहला स्टेप क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल का अटैक उस sp2 कार्बन पे। अब ये न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा इस कार्बन पॉजिटिव पे, ठीक है, जो कि इस समय sp2 है, ठीक है। यहाँ पे इसने अटैक कर दिया तो यहाँ पे कैसा हुआ, ये हमारा sp2 से कन्वर्ट हो गया sp3 में। समझ में आई बात? अब क्या हुआ, ये लोन पेयर जो ऑक्सीजन के ऊपर है ये अपना इसमें प्रोसीड करता है और सेकेंड स्टेप की तरफ प्रोसीड करता है, जहाँ पे लिविंग ग्रुप को डिपार्ट होना है। लिविंग ग्रुप क्या हुआ, डिपार्ट हो गया, तो हमारा फिर से ये sp3 से sp2 में चेंज हो जाता है। sp2 में चेंज होते ही फिर से यहाँ पे जो ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आया हुआ है वो रेजोनेंस के थ्रू स्टेबलाइज होगा। रेजोनेंस के थ्रू स्टेबलाइज होगा तो दोनों तरफ गया तो फिर ये अपना हाइड्रोजन को बाहर निकाल देगा और इस बॉन्ड को यहाँ पे लेके अपने आप को स्टेबलाइज कर देगा, तो हमको यहाँ पे ये प्रोडक्ट मिल जाता है। ठीक, तो एक तरह से हम अगर रिएक्शन को देखा जाए तो पहला स्टेप जो होता है एडिशन का होता है और दूसरा स्टेप जो होता है एलिमिनेशन का होता है, इसीलिए इसको जनरली हम लोग एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन भी बोलते हैं। ठीक, चलिए आई बात समझ में। आइए नेक्स्ट देखते हैं nucleophilic substitution reaction at the vinylic carbon. Generally हम जानते हैं कि विनाइलिक कार्बन पे Nucleophilic Substitution Reaction नहीं होता है। तो क्या होता है भैया यहाँ पे, SN reaction, nucleophilic substitution reaction at a vinylic carbon is difficult. कैसा होता है, डिफिकल्ट होता है, but many examples are known, it may take place through the addition elimination mechanism. Addition होगा फिर एलिमिनेशन होगा, इसी मैकेनिज्म के थ्रू हमको Nucleophilic Substitution Reaction मिलता है। So the closely related tetrahedral mechanism, elimination addition mechanism और SN1 mechanism. तो एडिशन एलिमिनेशन से हमको यहाँ पे Nucleophilic Substitution Reaction मिलता है, तो ये क्लोजली रिजेंबल करता है, या तो SN1 mechanism बोल रहे हैं या एलिमिनेशन एडिशन रिएक्शन बोल रहे हैं या टेट्राहेड्रल मैकेनिज्म बोल रहे हैं, जो कि हम पिछले ही स्लाइड में पढ़ चुके हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये हमारा क्या हुआ, एक कंपाउंड ले लिया हमने यहाँ पे ए आर एस एच, जैसे कि फिनॉल होता है, यहाँ पे थायोल होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमने ले लिया, इसका हमें पहले एडिशन कराना होगा फिर एलिमिनेशन कराना होगा, तो हमें Nucleophilic Substitution Reaction मिलेगा। तो इस तरह से तो यहाँ पे डायरेक्ट न्यूक्लियोफिलिक अटैक नहीं होगा। मैंने यहाँ पे क्रॉस मार्क दिया हुआ है, मतलब कि ये डायरेक्ट यहाँ पे कोई भी Nucleophilic Substitution Reaction नहीं हुआ कि दो मॉलिक्यूल लिए सीधे अटैक कराया, दोनों क्लोरीन बाहर हो गए और दो हमारा यहाँ पे आके ग्रुप जुड़ गया। नहीं, ऐसे रिएक्शन प्रोसीड नहीं होगा। तो कैसे होगा, आइए देखते हैं इसका मैकेनिज्म। मैकेनिज्म सही प्रूफ होगा कि रिएक्शन कैसे जा रही है। आइए देखते हैं।
तो ये हमारा मॉलिक्यूल है। पहला स्टेप होगा हमारा एडिशन का। किसका एडिशन होगा? ए आर एस एच में ए आर एस माइनस और एच प्लस, जैसे फिनॉक्साइड बनता था वैसे ही यहाँ पे ये बनेगा एस माइनस और एच प्लस। तो पहले एस माइनस अटैक करेगा इसके ऊपर, ठीक। तो यहाँ पे एस माइनस हो गया, जैसे ही ये डबल बॉन्ड यहाँ पे माइनस चार्ज के तौर पे जाएगा तो हाइड्रोजन जुड़ जाएगा। तो ओवरऑल ये कैसा हुआ? एडिशन रिएक्शन। सेकेंड स्टेप में एलिमिनेशन होगा, किसका? एच सी एल का। तो एच यहाँ से, सॉरी एच यहाँ से और सी एल यहाँ से, ऑलवेज एंटी एलिमिनेशन। एच यहाँ से, सी एल यहाँ से, एच सी एल निकल गया तो एक डबल बॉन्ड बन गया। अगला स्टेप जो होगा उसमें फिर से एलिमिनेशन होगा, एंटी एलिमिनेशन, इस क्लोरीन का इस हाइड्रोजन के साथ। अब यहाँ पे बन गया हमारा ट्रिपल बॉन्ड। अगला स्टेप फिर से एडिशन होगा, किसका? ए आर एस एच का, ठीक है। फिर से A R S minus H plus ये अटैक करेंगे और ये फिर से इस हाइड्रोजन पे ए आर एस अटैक करेगा और एच हमारा यहाँ पे जुड़ जाएगा। तो ओवरऑल हमको ये प्रोडक्ट मिलता है जिसको हम बोलते हैं एडिशन एलिमिनेशन प्रोडक्ट बोलते हैं, या फिर एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन बोल लो, या फिर इसको हम nucleophilic substitution reaction at the vinylic carbon, vinylic carbon पे Nucleophilic Substitution Reaction इस तरह से प्रोसीड होगी, जो कि हम जनरली बोल देते हैं कि विनाइलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं होता है, nucleophilic substitution reaction at vinylic carbon नहीं होता है। और एलाइलिक पे होता है तो क्या होगा? S N one dash, S N one two dash, ठीक है। तो ये हमारा एलाइलिक और विनाइलिक की बात हो गई, ठीक है। S N S E T देख लिया हमने, SNi mechanism देख लिया, ठीक है। तो आज का वीडियो हमारा इतना ही था, छोटा सा वीडियो था लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी इसमें। आप सब लोग इससे क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, कोई भी डाउट होता है हम कमेंट बॉक्स में अपने क्वेरीज को, अपने क्वेश्चंस को ड्रॉप कर दें, हम उसको रिजॉल्व करेंगे। वीडियो अगर पसंद आई हो तो उसको लाइक कर दें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। बेल आइकन को जरूर से दबाएं और दोस्तों मित्रों आप जरूर शेयर करें, ठीक है। नया चैप्टर शुरू हुआ है तो इसका प्रॉफिट बहुत लोगों को मिलना चाहिए, तो उसको शेयर करिए, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए thank you, have a good day.